दोस्तों, इंडिया में गोगोरो जैसे नए नए ब्रांड जो है काफी देखने को मिल रहे हैं कि बाहर के कंट्रीज पर electric scooter काफी अच्छे चलते हैं। तो नई ब्रांड जो है VinFast electric scooter जो आपको इंडियन मार्केट में जल्दी देखने को मिलने वाली है, उसकी सब कुछ डिटेल हमारे पास आ चुकी है। इसकी जो बैटरी है जो कंपनी क्लेम करती है 12 साल तक इसको कुछ भी नहीं होने वाला है एंड नई कंपनी इंडियन मार्केट में आने वाली है तो कुछ नए जनरेशन के फीचर्स और काफी नया कुछ देखने को मिलने वाला है और काफी कम प्राइस में ये electric scooter आपको देखने को मिलेगी, जिसमें मेटल टाइप की बॉडी आपको देखने को मिलने वाली है। electric scooter में अट्रैक्टिव फीचर्स एंड नए लुक्स आपको देखने को मिलेंगे, नए जनरेशन की बैटरी एंड नई जनरेशन की मोटर आपको देखने को मिलने वाली है। तो क्या है VinFast electric scooter की सभी डिटेल आपको इस वीडियो में, एक वीडियो में सब कुछ देने वाला हूँ। तो काफी इन्फॉर्मेशन वीडियो होने वाली है, एंड तक वीडियो को जरूर से जरूर देखना। तो चलिए यार शुरू करते हैं वीडियो। और सबसे पहले आपको बता दूं वीडियो थोड़ा सा लेंथी हो सकता है, बट डिटेल आपको सबसे पहले एंड सबसे ज्यादा आपको इस ही वीडियो में देखने को मिलने वाले, तो फटाफट से लाइक भी करना ना भूलिए। सबसे पहले बात करते हैं इसके बैटरीज के बारे में, क्योंकि यार इंडियन मार्केट में जब कोई electric scooter लेता है तो उसकी बैटरी का रिप्लेसमेंट का कॉस्ट ही ज्यादा देखने को मिलता है। तो जैसे कि अगर हम होंडा की बात करें तो होंडा की electric scooter में जो बैटरी आती है वो खुद होंडा प्रोवाइड करता है, क्योंकि इंडिया के बाहर काफी नए टेक्नोलॉजी है जिससे बैटरी की लाइफ भी ज्यादा मिलती है एंड उसमें आपको Range भी ज्यादा देखने को मिलती है। तो सेम वैसे आपको इसमें बैटरी देखने को मिलने वाली है जो होंडा इलेक्ट्रिक प्रोवाइड करेगा या गोगोरो इलेक्ट्रिक प्रोवाइड करेगा, वैसे आपको VinFast electric scooter में वो बैटरी आपको देखने को मिलेगी। एल एफ पी बैटरी रहने वाली है एंड अच्छे क्वालिटी के सेल्स इन्होंने यूज किए हैं। कंपनी का कहना है, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बोला कि 12 साल तक बैटरी की लाइफ रहेगी एंड जो इसमें Range की बात करें तो 194 किलोमीटर की Range, मतलब 200 किलोमीटर के आसपास इसकी Range देखने को मिलेगी। पूरी तरह से कंप्लीटली रिमूवेबल बैटरी रहने वाली है। जैसे कि आप होंडा की बात करो या गोगोरो की बात करो, जैसे आप जो है कुछ ही सेकंड में स्वैपिंग कर सकते हो, वैसा आपको फीचर्स इसमें देखने को मिलेगा। एंड कुछ टाइम के बाद ये फीचर्स, ये टेक्नोलॉजी जो है बहुत काम की होने वाली है। कुछ ही सेकेंड में आप जो है फुल चार्ज वाली बैटरी ले सकते हो। तो चलिए अभी बात करते हैं मोटर के बारे में। मोटर भी आपको नए जनरेशन की मोटर मिलने वाली है। इन हब मोटर देखने को मिलेगी, जिसमें आपको कम एनर्जी कंज्यूम होगी एंड ज्यादा Range देखने को मिलेगी, क्योंकि इंडिया के बाहर जो टेक्नोलॉजी है वो लाइक बैटरी के ऊपर हो गई या मोटर के ऊपर हो गई या फीचर्स के ऊपर हो गई, वो काफी नेक्स्ट लेवल होती है एंड वो धीरे धीरे इंडिया में भी आ रही है। स्पीड की बात करें तो इस मोटर में आपको 78 KMPH का टॉप स्पीड देखने को मिलने वाला है एंड बैटरी जो है गाइज इसमें 3.5 किलोवाट आवर की है, जिसमें आपको 200 किलोमीटर तक Range देखने को मिल रही है। इसलिए मैंने कहा कि कम एनर्जी में ज़्यादा Range देखने को मिलेगी, जो कि यार इंडिया में ये पॉसिबल नहीं हो पाता। मोटर एंड बैटरी की बात करें तो I P sixty seven rated battery and motor आपको देखने को मिलने वाला है। फुल्ली वाटरप्रूफ है, एल एफ पी बैटरी है तो आराम से ज़्यादा टाइम तक तो चलने वाली है। उसके बाद बात करते हैं यार इसके फीचर्स के बारे में। फीचर्स की बात करें तो इंडिया के बाहर की आई है तो इंडिया के बाहर जो चलता है वो इंडिया में आएगा, प्लस जो इंडियन मार्केट में जो अवेलेबल है वो भी इसमें चेंजेस करके कंपनी अपने electric scooter में ऐड करने वाली है। इसमें आपको नॉर्मल डिस्प्ले भी देखने को मिलेगा एंड बड़ा डिस्प्ले जो ओला एथर वगैरह प्रोवाइड करती है तो वो भी आपको देखने को मिलेगा। मतलब ऑप्शन आपको दो देखने को मिलेंगे, बट फिर भी आपको electric scooter में जीपीएस, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी ऐसे नए नए फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। उसके बाद इसमें आपको मेटल बॉडी देखने को मिलने वाली है। मेटल बॉडी मतलब जैसे कि होंडा की एक्टिवा इलेक्ट्रिक में भी आने वाला है, बजाज की जो चेतक electric scooter है उसमें भी आपको मेटल बॉडी देखने को मिलती है, जो कि आईसी इंजन वाली स्कूटर में रहती है। उससे आपको स्कूटर की लाइफ एंड स्कूटर की जो फिनिशिंग है वो ज़्यादा टाइम तक चलती है, इसलिए आपको इसमें मेटल बॉडी मिलेगी तो आराम से आप रह सकते हो। आपकी electric scooter अगर गिरती भी है तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं होने वाली है। ट्यूबलेस टायर आपको देखने को मिलने वाले है, फ्रंट एंड रियर में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेंगे, रिजनरेटिव ब्रेकिंग भी मिलने वाली है, इसीलिए इसकी Range जो है थोड़ी सी बढ़ने वाली है। जैसे जैसे आप ब्रेकिंग करोगे वैसे वैसे आपकी बैटरी जो है चार्ज होगी, उससे आपको Range थोड़ी सी ज़्यादा और भी देखने को मिल सकती है। एंड इसमें आपको सात कलर देखने को मिलने वाले हैं। एंड गाइस वीडियो आपने यहाँ तक देख लिया, इन्फॉर्मेशन पूरी देख रही हो तो यार प्लीज प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर करना। काफी मेहनत से वीडियो बनाते बट यार आप लाइक ही नहीं करते, तो फटाफट से यार वीडियो को लाइक कर दो। तो चलिए अभी फाइनली बात करते हैं यार, सब कुछ बता दिया यार, इसकी प्राइसिंग क्या है एंड कब तक इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगी ये बता दो। तो देखो यार दोस्तों, इंडियन मार्केट में जो इसकी प्राइसिंग रहेगी, क्योंकि यार इंडिया में इंडियन रुपीज से अगर हम वहां के रुपीज से कन्वर्ट करते हैं तो वो निकल के आता है एक लाख दस हजार से लेकर एक लाख बीस हजार तक। फिर भी अगर कुछ चेंजेस करने के बाद भी इसकी प्राइसिंग एक लाख तीस हजार भी रहती है, तब भी आपको 194 किलोमीटर की range, powerful battery life and अच्छे क्वालिटी के electric scooter देखने को मिलने वाली है। फिर भी बेस्ट ऑप्शन आपको देखने को मिल सकता है, बट नया ब्रांड है इसीलिए ज़्यादा प्राइस नहीं रखेगा। सो डेफिनेटली आपको प्राइसिंग की तो कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। बात करते हैं हम लॉन्चिंग के बारे में, यार क्या इसके ऊपर अपडेट है या ऐसे आप बोल रहे हो। तो दोस्तों देखो यार आपके सामने है, इंडिया में 25 फरवरी 2024 को इस कंपनी ने इंडियन मार्केट में आने के लिए इन्होंने इंडिया के गवर्नमेंट को अप्लाई किया है, जो कि तमिलनाडु में मैन्युफैक्चरिंग प्लांट करने का इनका प्लानिंग है। तो नेक्स्ट कुछ ही महीनों में ये इंडियन मार्केट में एंट्री करने वाली है। एंड डेफिनेटली गाइस इसके बाद काफ़ी वीडियोस आपको यूट्यूब पर देखने को मिलेंगी, बट सबसे पहले मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी है, अपडेट कवर कर रहा हूँ, क्योंकि यार काफ़ी टाइम से मैं न्यूज़ जो है नए कवर नहीं कर पा रहा था, बट डेफिनेटली आज किया है। तो यार फटाफट से चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूले। इस वीडियो का लाइक का टारगेट रखते हैं 2000 लाइक्स, ज़्यादा नहीं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा व्यूज आते हैं, एक एक करके आप जो कंप्लीट कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।